रवीवार को बार एसोसेशन सिविल कोर्ट गोरकपूर में परगतिशीर अधिवक्ता संग और डाक्टर अम्बेटकर संग के सत्सायुग तत्वाधान में भारत रत्म समिधान निर्माता बाबा साहब डाक्टर भीम राओ अम्बेटकर की 128 वी जहनती बड़े हर्शो उल्ला के साथ मनाई गए सरो पर्थम कारेकरम की शुरुआत मुकतिति बार एसोसेशन सिविल कोट अध्य mechanics और विरेंशाही ने किया कारेकर्म की अध्यषता एड्वोकेट संजय परकाष सत्यम तसाशन चालन एड्वोकेट चंद्रिका परसाथ भारती ने किया इस दावरान कारे अधिवक्ता संके अध्यश एड्वोकेट चंदिका परसाद भारती ने कहा क्या हो सकता है कि आपने बच्वों कोई सिख्षे करने का हो सकता है और क्रामकारिक पाने काल पर सस्च और सास्पर लेकर गड़ने की पाता है उनको पिश्पेशन करना सफना चाहिए बुद्धी ने कहा था कि मैं कोई बात को कहूँ और को यूँ ही स्रीकार कालोगो पेस्वागा चाहिए क्यों कि मनस्उस पी वागत स्रीकार केंड़े क्याशिक्त है उसपर तर्फोन विस्टिशं करें विस्टिशं करने के बात अने सपर निसप्र पो Celebrative कि बहुत करनाँ जो महादमात पुख ने की उसके पीशे ठान्स किया थी उन्हों ने तद्जू को एक रेक्षा ने जो होंने उपीया देख ने कि सम्हाँ ने जो हुने वैमर्श सिस्ता ने की शमता देख ने उसको देख करिकर भूर्णी किया। मैं चंदिक अपशाद भारती एडोकेट मैं इसी दिवानिक कचेरी में पैक्टिस करता हूँ प्रगसिल अदिवक्ता संग की अध्याच्छुं राष्टी अमबेटकर महासभा की अध्याच्छुं पूरा देश पूरा राष्ट एकसो अठाइसमी भारत रत्न बोधिसतु बावा साहब समिधान निर्माता बावा साहब अमबेटकर की जयनती समारो मना रहा है आज हम भी प्रगसिल अदिवक्ता संग और डाक्टर अमबेटकर अदिवक्ता संग के ततोधान में बार एसोसेशन सिबिल कोर्ट गोरगपूर में आयोजन किया है और इस आयोजन के मुक्यत थी बार एसोसेशन अध्याच मानने बिरन साहे जी विशीष्ट थी एडूकेटर राम असरे बावज जी इस तरह से तमाम बिद्वान जयने हाँ साहिक्रों की संख्या में उपस्तित है और बावा साहब को पुस्पान जली अर्पित कर रहे है